Samajwadi Party अध्यक्ष और यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav के छतरपुर जिले के दौरे में सियासी सरगर्मी बढ़ा दी। इस दौरान भाजपा और कांग्रेस नेताओं ने उनसे मुलाकात की, जिससे कयासों का दौर शुरू हो गया है कि कहीं वे अपनी पार्टी से टिकट नहीं मिलने पर सपा का दामन तो नहीं थामने जा रहे हैं। राजनगर विधानसभा से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ने के सपने संजोए शंकर प्रताप सिंह मुन्ना राजा की एक तस्वीर सामने आई है। इसमें वे Akhilesh Yadav के खजुराहो पहुंचने पर उनसे मिलने पहुंचे। वहीं छतरपुर विधानसभा से डीलमणि सिंह बब्बू राजा भी Akhilesh Yadav मिलने पहुंचे थे। कांग्रेस के शंकर प्रताप सिंह मुन्ना राजा और डीलमणि सिंह बब्बू राजा पूर्व में भी कांग्रेस से बगावत कर बहुजन समाज पार्टी और फिर भाजपा में भी जा चुके हैं और फिर वहां से वापस कांग्रेस में आ गए। भाजपा के पूर्व जिलाध्यक्ष घासीराम पटेल, जो कि राजनगर विधानसभा से भाजपा के प्रबल दावेदार बताए जा रहे थे, उन्हें टिकट नहीं मिली। पार्टी ने गया से अरविंद पटेरिया का नाम घोषित कर दिया है। ऐसे में उनकी यह मुलाकात कई अटकलों को जन्म दे रही है। राजनगर विधानसभा क्षेत्र के वरिष्ठ भाजपा नेता घासीराम पटेल, जो पूर्व में भाजपा के जिला अध्यक्ष एवं मंडी अध्यक्ष रह चुके हैं, उनकी गिनती सरल स्वभाव के नेताओं में होती है। बताया जा रहा है वे भी Akhilesh Yadav से मुलाकात कर चुके हैं। जब राजनगर विधानसभा सीट का परिसीमन नहीं हुआ था, तब छतरपुर विधानसभा से टिकट की दावेदारी करते रहे। घासीराम पटेल को जब टिकट नहीं मिली थी तो वह बगावत कर निर्दलीय चुनाव मैदान में उतरे थे। तब उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। इसके बाद एक बार फिर उन्होंने भाजपा का दामन थामा था और भाजपा के सक्रिय कार्यकर्ता के रूप में कार्य किया। पार्टी ने उनकी शिद्दत को देखते हुए उन्हें भाजपा जिला अध्यक्ष के पद से भी नवाजा था। वर्ष 2013 के चुनाव में जब राजनगर विधानसभा सीट से पार्टी ने रामकृष्ण कुसमारिया को प्रत्याशी बनाया था और उन्हें हार का सामना करना पड़ा था, तब रामकृष्ण कुसमारिया ने साफ तौर पर अपनी हार के लिए भाजपाइयों को जिम्मेदार ठहराया था। अब जब सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav खजुराहो आए तो घासीराम पटेल उनसे मिलने जरूर गए और मुलाकात की तस्वीर अब सोशल मीडिया में जमकर वायरल हो रही है।